बारह हजार चार सौ साठ Shikshak Bharti के सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Access Academy पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम 12460 Shikshak Bharti में आज की सुप्रीम कोर्ट सुनवाई की कंप्लीट समरी को डिस्कस करेंगे, जिसमें आप सभी लोग जानते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर बहुत ही बेहतरीन आर्गुमेंट देखने को मिला, खासकर सरकारी अधिवक्ता ऐश्वर्या भाटी मैम की तरफ से। पूरी सुनवाई की कंप्लीट समरी क्या है, याची लाभ को लेकर के जो सोशल मीडिया पर घमासान मचा हुआ है उसके बारे में जानकारी डिस्कस करेंगे। अब आप सभी को याची बनना चाहिए या न बनना चाहिए उस पर भी जानकारी डिस्कस करेंगे। वही थर्ड काउंसलिंग होगी या याची लाभ के थ्रू रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की जाएगी, वही रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी होगी या नए पदों का सृजन किया जाएगा 12,460 Shikshak Bharti में। वहीं रूल और सर्कुलर को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल स्पष्ट क्लियर कर दिया है कि वो क्या चाहता है भर्ती में। तो आपको बता दें 12,460 Shikshak Bharti में आज की जो सुप्रीम कोर्ट सुनवाई हुई है उसके बाद जितने सारे प्रश्न निकलकर सामने आ रहे हैं उन सभी को सॉर्ट आउट करने का प्रयास करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। बस आप सभी लोगों से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें आगे की latestupdate पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले 12,460 Shikshak Bharti में चयनित सभी साथियों से निवेदन है कि आप सभी लोगों के मामले की सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अगली डेट 15 मई फिक्स कर दी गई है। और जिस तरीके से आज सरकारी अधिवक्ता ऐश्वर्या भाटी मैम की तरफ से आर्गुमेंट किया गया है और कोर्ट को कन्विंस किया गया है, उससे 100% चांसेस हैं कि 15 मई को सुप्रीम कोर्ट मामले को फाइनल सुनवाई करते हुए स्कूल आवंटन के लिए आदेश जारी कर देगा। तो इस बीच जितने भी हमारे चयनित भाई बहन हैं उन सभी को थोड़ा पेशेंस बना करके रखना है। जिस भी टीम से आप जुड़े हुए हैं उस टीम के टच में रहें। अगर आपने किसी टीम का आर्थिक सहयोग नहीं किया है तो आप जिस टीम से जुड़ना चाहते हैं या जुड़े हैं उसका आर्थिक सहयोग करें, क्योंकि 15 मई की जो सुनवाई है वो फाइनल सुनवाई है 12,460 Shikshak Bharti मामले में। ये आप सभी लोगों को कंफर्म हो चुका है आज की सुनवाई से। और उस सुनवाई पर सभी टीमों के जो मोस्ट सीनियर अधिवक्ता हैं उनकी उपस्थिति 100% जरूरी है, क्योंकि जिस तरीके से सरकार आप सभी लोगों को सपोर्ट कर रही है और चयनितों को स्कूल आवंटन करना चाह रही है, आज के आर्गुमेंट से बिल्कुल क्लियर हो चुका है। तो सरकारी अधिवक्ता को सपोर्ट करने के लिए आपके जो मोस्ट सीनियर काउंसलर हैं उनकी उपस्थिति अनिवार्य है। कहीं भी अगर कोई पॉइंट वीक जाता है सरकार का तो कम से कम उसे आपके जो अधिवक्ता होंगे, प्राइवेट काउंसलर होंगे, वो टैकल कर पाएंगे सुप्रीम कोर्ट के अंदर और सुप्रीम कोर्ट को कन्विंस कर लेंगे। और जो आज मेहनत सरकारी अधिवक्ता की तरफ से की गई वो व्यर्थ नहीं जाने पाएगी। और फिलहाल सोशल मीडिया पर बहुत ही संयम तरीके से आप सभी को जो है अपनी बातों को रखना है, अमर्यादित भाषा के प्रयोग से बचें और कम से कम 15 मई तक पेशेंस बना करके रखें, जिससे कोई वाद विवाद ना बने। आप जिस टीम से जुड़े हैं वो बेहतर है।
किस टीम के अधिवक्ता ने क्या किया ये इंपॉर्टेंट नहीं है। सरकारी अधिवक्ता ने आपके स्कूल आवंटन का बहुत ही पुरजोर प्रयास किया और कोर्ट को कन्विंस भी कर लिया है। चीजें आप सभी लोगों ने देखा है कि खुद सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने मामला जो है सरकार और बेसिक शिक्षा विभाग के पाले में डाल दिया है और उसको अब 15 मई की सुनवाई पर प्रपोजल लेकर के जाना है। दोस्तों, आप सभी लोगों को बता दें कि 12,460 शिक्षक भर्ती मामले से संबंधित जितने भी केसेस हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट में हो, चाहे वो हाई कोर्ट में पेंडिंग हो, जो डिसाइड नहीं है, उन सभी से रिलेटेड और कंप्लीट भर्ती से संबंधित जो एक्सरसाइज विभाग ने की है उससे संबंधित तथ्यों को लेकर के एक प्रपोजल तैयार करना है, जिससे 12,460 शिक्षक भर्ती का मामला सॉर्ट आउट हो सके। और इसके लिए स्पष्ट जो है निर्देश ऐश्वर्या भाटी मैम को कोर्ट की तरफ से जारी कर दिए गए हैं और कहा गया है कि आप अपने बेसिक शिक्षा अधिकारियों से संपर्क करके और एक प्रपोजल तैयार करें जिससे इस मामले को हम जल्द से जल्द सॉर्ट आउट कर सकें। तो कुल मिलाकर के मामला अब बिल्कुल फाइनल हो चुका है ऑलमोस्ट, और 15 मई को केस डिसाइड हो जाएगा अगर कोई बड़ा उलटफेर नहीं किया गया अचयनितों की तरफ से। तो, तो कुल मिलाकर के 15 तक आप सभी को थोड़ा संयम बरतना है, अमर्यादित भाषा का प्रयोग नहीं करना है, बचना है। जिस टीम से आप जुड़े हैं उससे जुड़े रहें, वही टीम बेहतर है। जो भी पैरवी आज की उसको लेकर के आप कोई भी डिस्कशन या जो है मिसवर्ड यूज नहीं करने हैं, खासकर सोशल मीडिया पर। दोस्तों, अब आप सभी को बता दें, आज की सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के बाद सोशल मीडिया पर एक बहुत तेजी से बात ट्रेंड हो रही, वो है याची लाभ की। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने आज की सुनवाई में एक बात मेंशन करी कि जो कोर्ट के अंदर हैं, अर्थात जो कोर्ट की शरण में है, उनके लिए भी जो रिक्त पद हैं उन पर नियुक्ति के बारे में सोचा जा सकता है, लेकिन अभी कोर्ट ने याची लाभ देने को लेकर के कोई स्पष्ट इंस्ट्रक्शंस नहीं दिए हैं। तो दोस्तों, अगर सुप्रीम कोर्ट से रिक्त पदों पर जो 650 तो ऑफिशियली लगभग हैं और अनऑफिशियली अगर काउंट किए जाएंगे तो 1000 के समथिंग हो जाएंगे, तो उस पर थर्ड काउंसलिंग होगी या याची लाभ होगी, इसको लेकर के अभी स्थिति क्लियर नहीं है। लेकिन कोर्ट ने जो संकेत दिए हैं उससे याची लाभ की संभावनाएं बन रही हैं। दोस्तों, लेकिन सरकार प्रपोजल क्या लेकर के आती है ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाएगा। क्या सरकार के प्रपोजल में याची लाभ की गुंजाइश बनेगी? अगर सरकार के प्रपोजल में प्रोसेस लागू करते हुए भर्ती प्रक्रिया पूरी करने की बात की जाएगी तो सुप्रीम कोर्ट से थर्ड काउंसलिंग पर भी डायरेक्शन मिल सकता है फाइनल आदेश में। और अगर सरकार जो है मामले को शॉर्ट आउट कराना चाहती है और अपने प्रपोजल में रिक्त पदों पर याची लाभ देने के लिए सेटिस्फाई होती है तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से याची लाभ दिया जा सकता है रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने को लेकर के। लेकिन ये बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश और सरकार की तरफ से जो प्रपोजल 15 मई को सबमिट किया जाएगा उस पर डिपेंड करेगा कि सरकार और विभाग किस तरीके से भर्ती प्रक्रिया में आगे जो रिक्त पद हैं उनको भरने के लिए प्रक्रिया अपनाना चाहता है। और अब आप सभी को बता दें, जैसे आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है सुप्रीम कोर्ट में पहुँचे लोगों को याची लाभ की ओर संकेत किया गया है, सभी लोग जो हैं भर्ती से संबंधित जो हैं उनकी तरफ से याची बनाने की होड़ शुरू कर दी गई है और अचयनितों की तरफ से एक मोटी रकम लेकर के याची लाभ बनाने का प्रयत्न किया जा रहा है। दोस्तों आप सभी को बता दें, अब याची लाभ जो अब याची बनेंगे उनको याची लाभ भी अगर सुप्रीम कोर्ट से मिला तो उनको याची लाभ नहीं मिलने वाला है। दोस्तों ये बिल्कुल क्लियर है। तो जो पहले से याची बने हैं उन पर तो याची लाभ की संभावनाएँ होंगी अगर सुप्रीम कोर्ट से इंस्ट्रक्शन याची लाभ पर मिलता है तो। और अब जो याची बन रहे हैं उनके याची लाभ की कोई संभावना नहीं, लेकिन फिर भी जो भी अचयनित है और याची लाभ के लिए याची बनना चाह रहे हैं तो वो बिल्कुल फ्री हैं। अपनी विवेक का इस्तेमाल करते हुए आप याची बन भी सकते हैं और नहीं बन सकते हैं, ये आपके अपने विवेक पर आपका अपना फैसला होगा। आपका अपना यूट्यूब चैनल ये नहीं कहता कि आपको याची बनना है या नहीं बनना है। वहीं दोस्तों सोशल मीडिया पर एक और खबर तेजी से फैल रही है कि जो रिक्त पद हैं उन पर तो चीजें भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ेगी ही, उसके साथ-साथ कहा जा रहा है कि पल्लव सिसोदिया सर ने सीट एक्सटेंशन की बात सुप्रीम कोर्ट के अंदर करी है। तो क्या 12,460 Shikshak Bharti में नए पद सृजित करते हुए जो है याची लाभ देने के बाद नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की जाएगी? तो दोस्तों आप सभी को बता दें, 12,460 Shikshak Bharti में 12,460 शिक्षक पदों, पदों तक नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की जाएगी। नए पद सृजन को लेकर के जो सोशल मीडिया पर अफवाह चल रही वो पूरी तरीके से भ्रामक खबर है और टोटली अफवाह है, किसी को उसके चक्कर में नहीं पड़ना है। 12,460 से एक भी अधिक पद नहीं भरा जाएगा, ये बिल्कुल कंफर्म है। नए पदों की सृजन को लेकर के जो खबर चल रही वो पूरी तरीके से कोरी कल्पना और अफवाह है, इसमें किसी को नहीं पड़ना है। यानी जो रिक्त पद हैं वही सरकार के प्रपोजल के अकॉर्डिंग भरे जाएँगे। तो कुल मिलाकर के आप सभी को बता दें, जो सरकार की तरफ से प्रपोजल जाने वाला है अगली सुनवाई पर वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। वहीं दोस्तों आप सभी को बता दें, आज आपने देखा कि जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू हुई, लंच से पहले केस टेकअप हुआ, तो जो अपोजिशन के अधिवक्ता थे पटवालिया सर, उनकी तरफ से डेट लेने का पुरजोर प्रयास किया गया, क्योंकि उन्होंने स्पष्ट कहा था कोर्ट के अंदर कि हमारा केस लगा हुआ है दूसरे कोर्ट में, इसलिए हम जो लंच के बाद केस टेकअप होगा उसमें अपना पक्ष नहीं रख पाएँगे। तो कोर्ट ने पटवालिया सर को समय देने की बात कही है और कहा है कि हम आपको सुने बिना कोई भी इंस्ट्रक्शन जारी नहीं करेंगे। तो कुल मिलाकर के 15 मई की सुनवाई में पटवालिया सर का आर्गुमेंट देखने लायक होगा और वो किस तरीके से पुरजोर प्रयास करते हैं भर्ती प्रक्रिया फंसाने को लेकर के। हालाँकि आज उनकी तरफ से जो डेट लेने की प्रयास थी उसको कोर्ट ने टोटली डिनाई कर दिया और डेट देने से बिल्कुल मना कर दिया और ये कहा कि हम आपको सुनेंगे अवश्य और आपके सुने बिना कोई डिसीजन नहीं होगा। तो अगली डेट पर जो है अपोजिशन की तरफ से पटवालिया सर भी आर्गुमेंट करते नजर आएंगे। उनका आर्गुमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए आप सभी को कह रहे हैं जितनी भी चयनित है उनकी तरफ से जितनी भी टीमें सुप्रीम कोर्ट में पैरवी के लिए बनी है, सबके अधिवक्ता का होना बहुत जरूरी है। खासकर रवि एंड विवेक टीम की तरफ से पल्लव सिसोदिया सर के साथ साथ मीनाक्षी अरोड़ा मैम की उपस्थिति पंद्रह को होनी ही चाहिए किसी भी हाल में, क्योंकि उनकी फीस भी पी के पे की जा चुकी है और अब उनको अंतिम प्रहार करना है भर्ती पर, जिससे कोई भी बाधा ना आने पाए आप सभी के स्कूल आवंटन के बीच में। वहीं दोस्तों आप सभी लोगों को बता दें, रूल और सर्कुलर को लेकर के सुप्रीम कोर्ट का स्टैंड बिल्कुल क्लियर है। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि उमेश चंद्र की जो याचिका है पचासी छत्तीस, उसमें रूल को चैलेंज किया गया है और आज जब केस अपना टेकअप हुआ लंच के बाद में, तो रूल पर ही बहस शुरू हुई। रूल और सर्कुलर को लेकर के पल्लव सिसोदिया सर ने बहुत लंबा आर्गुमेंट किया और कोर्ट को हर वो पॉइंट समझाने का प्रयत्न किया जो रूल और सर्कुलर से रिलेटेड है। सिसोदिया सर को सुनने के बाद में जो आपकी सरकारी अधिवक्ता ऐश्वर्या भाटी मैम है, उन्होंने पूरी तरीके से एक्सप्लेन कर दिया कि पल्लव सिसोदिया सर क्या कहना चाहते हैं और उन्होंने रूल और सर्कुलर को बिल्कुल क्लेरिफाई कर दिया सुप्रीम कोर्ट के अंदर। और सुप्रीम कोर्ट का रुख बिल्कुल स्पष्ट नजर आया है कि हमें रूल और सर्कुलर से कोई मतलब नहीं, हम रूल और सर्कुलर के चक्कर में नहीं पड़ने वाले हैं, हम इस केस को डिसाइड करना चाहते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं रूल को लेकर के अगर सुप्रीम कोर्ट बैठेगा तो इससे पिछली कई भर्तियां भी प्रभावित हो रही और ऐसे में स्थितियां बहुत ही जो है वो बिगड़ जाएंगी। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बिल्कुल स्टैंड क्लियर है कि हम रूल और सर्कुलर को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करने जा रहे हैं और ना ही उस पर हम आर्गुमेंट चाहते हैं कोर्ट के अंदर। हम इस मामले को सॉर्ट आउट करना चाहते हैं और जो चयनित हो चुके हैं उनको स्कूल आवंटन करना चाहते हैं और जो रिक्त पद हैं उन पर सरकार का एक बेहतर जो प्रपोजल आएगा उसके हिसाब से नियुक्ति प्रक्रिया आगे बढ़ाई जाएगी, चाहे याची लाभ के थ्रू नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की जाए या थर्ड काउंसलिंग कराई जाए जो कि बेसिक शिक्षा विभाग की नियमावली के अकॉर्डिंग हो सकती है। तो कुल मिलाकर के अब आप सभी लोगों को बिल्कुल समझ में आ गया होगा कि आज की जो सुप्रीम कोर्ट सुनवाई रही, किस अधिवक्ता ने क्या आर्गुमेंट किया, सबने देखा, उसको हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। कुल मिलाकर के सरकारी अधिवक्ता ने जो आज प्रयास किया पूरी तरीके से वो चयनितों के साथ खड़ी नजर आई और चयनितों के स्कूल आवंटन को लेकर के ही उन्होंने सुनवाई में प्रयास किया और उन्होंने स्पष्ट बोल दिया कि हम, हम इन जो नियुक्ति पत्र प्राप्त अभ्यर्थी हैं इनको हम स्कूल आवंटित करना चाहते हैं, क्योंकि हमारा न्यू एजुकेशन सेशन शुरू हो चुका है और हमें बच्चों को अच्छी शिक्षा देने के लिए इन्हें विद्यालय में विद्यालयों में भेजना है, अध्यापक के रूप में इनका विद्यालय आवंटित करना है। और दोस्तों आप सभी को बता दें, ये पॉइंट जो ऐश्वर्या भाटी मैम ने उठाया था ये बहुत ही बेहतरीन है। ये कहीं ना कहीं आप सभी लोग जानते हैं राइट टू एजुकेशन के साथ साथ फंडामेंटल राइट से से भी जुड़ गया है मुद्दा, और इसलिए चयनितों के स्कूल आवंटन को लेकर के आप परेशान होने की जरूरत नहीं है। बाकी आगे भर्ती प्रक्रिया में क्या प्रोसेस अपनाया जाएगा उसके लिए फाइनली आप सभी को इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन जो याची लाभ के लिए लूट मची हुई है उससे सभी को सावधान और सचेत रहने की जरूरत है। तो कुल मिलाकर के 12,460 Shikshak Bharti मुद्दा, ईश्वर ने चाहा तो सब कुछ पूरी तरीके से क्रिस्टल क्लियर होते हुए 15 मई को सॉर्ट आउट हो जाएगा। और जो हमारे चयनित भाई बहन हैं, जिनके 4 महीने से जो नियुक्ति पत्र लेकर के घूम रहे हैं, उनका स्कूल आवंटन इसी महीने में हो जाएगा। तो दोस्तों जो टोटल समराइज पॉइंट थे सुप्रीम कोर्ट की आज की सुनवाई की, वो हमने डिस्कस कर दिया है। बाकी सारी चीजें आप सभी लोग पहले जान चुके हैं, बिल्कुल भी परेशान ना हो, कुछ भी गलत नहीं होगा। जितने लोगों को नियुक्ति पत्र मिल चुका है उनको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। और कोर्ट ने उनके लिए भी रास्ता निकालने की बात सरकार से कही है जिनकी नियुक्ति नहीं हुई है, यानी जो अचयनित हैं और मेरिटोरियस हैं। ये चीज ध्यान रखना कि सबकी नहीं बात की गई, मेरिटोरियस को लाभ मिलेगा और जो सुप्रीम कोर्ट की शरण में है, अगर याची लाभ आएगा तो उन सभी को मिलेगा, मेरिटोरियस हो या ना हो। तो चीजें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो चुकी हैं। 12,460 Shikshak Bharti में रूल और सर्कुलर को लेकर के अब कोई भी डिस्कशन सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं होगा, क्योंकि उसमें अब इंटरेस्ट नहीं है सुप्रीम कोर्ट को, वो मामले को निस्तारित करना चाहती है। तो कुल मिलाकर के बहुत जल्द 12,460 Shikshak Bharti के चयनित अभ्यर्थियों के लिए बहुत अच्छी बड़ी और धमाकेदार खुशखबरी निकलकर सामने आने वाली है। फिलहाल आप सभी लोग शांतिपूर्वक 15 मई तक इंतजार करें। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपके सारे क्वेश्चंस का समाधान मिल गया होगा। अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर अवश्य कर दें, और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जब सारे चैनल आपको जो है बहुत निराशा और में ढकेल रहे थे तब हमने कहा था कि सब कुछ सकारात्मक होगा, और वास्तव में आप सभी ने देखा कि जो चीजें हमने कही, जब सब कह रहे थे सुनवाई नहीं होगी, हमने कहा सुनवाई होगी, सुनवाई हुई। हमने कहा सरकार इस बार स्कूल आवंटन के लिए मजबूती से जा रही, जिसका रिजल्ट आप सभी ने आज की सुनवाई में देखा। और ऐश्वर्या भाटी मैम ने किस तरीके से चीजों को प्रेजेंट किया है, और कोर्ट को कन्विंस करना ही सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ना तो पल्लो सिसोदिया सर से कोर्ट कन्विंस नजर आई और ना तो आपने देखा कि पटवालिया सर से कोर्ट कन्विंस नजर आई। आज कोर्ट अगर किसी से कन्विंस नजर आई तो वो थी ऐश्वर्या भाटी मैम। और उसके साथ साथ जो है निधेश गुप्ता सर जी ने केवल और केवल स्कूल आवंटन के लिए बात की है, उनसे भी कोर्ट कन्वेंस नजर आई और चीजें बिल्कुल क्लियर हो चुकी हैं। स्कूल आवंटन का रास्ता हो चुका है साफ, बाकी चीजें 15 मई को बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। आप सभी कब विद्यालयों में होंगे ये 15 मई को क्लियर हो जाएगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।